स्टूडेंट्स, तो हम लोग बिहार स्पेशल यानी बीपीएससी 70 के लिए Current affairs की सीरीज को कंटिन्यू रखे हुए हैं। और फिर से मैं बता देता हूं, क्योंकि आप लोगों ने एक मैसेज भी किया है, आप App पे जाके इस Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं विथ आंसर। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं गगनयान। और यहाँ पे वो इंपॉर्टेंट Current affairs को लिया जाएगा जिससे सवाल बीपीएससी 70 में पूछा जा सकता है। गगनयान मिशन के लिए इसरो के द्वारा अंतिम रूप से कितने लोगों का चयन किया गया है? अंतिम रूप से 2, 4, 8 या 11? आंसर क्या होगा? अभी 4 लोगों को किया गया है। 12 लोगों को सितंबर 2019 में शॉर्ट लिस्टेड किया गया था। उसके बाद लास्ट में 4 लोग निकल के बाहर आए। उनमें एक का नाम है अंगद प्रताप, दूसरे हैं अजीत कृष्णन, तीसरे हैं प्रशांत बालकृष्ण नायर और चौथे कौन है? विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला। और इनका नाम आपने सुन रखा होगा। भारत का पहला ये मिशन है जिसमें इंसान अंतरिक्ष में यानी स्पेस में जाने वाले हैं। 2018 में ही इसको लेकर अनाउंस किया गया था। ये जो मिशन है ये 2025 को जाएगा और स्टार्टिंग में मतलब इसके पहले दो अलग मिशन जो, जो जिसके अंदर इंसान नहीं होंगे उनको पहले भेजा जाएगा, तब इनको 2025 में लॉन्च किया जाएगा। भारत का पहला मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन होगा। इसमें 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर 3 दिन तक ये लोग उस कक्षा में रहेंगे। ठीक है, 400 किलोमीटर की ऊंचाई पे 3 दिन तक उनको वहां पे रखा जाएगा, फिर उनको वहां से वापस सुरक्षित लाया जाएगा। ऐसा हम लोगों ने अभी टेक्नोलॉजी डेवलप किया है। दूसरा सवाल है, संकटग्रस्त और दुर्लभ देसी प्रजाति के वृक्षों की सैंपलिंग के लिए टिश्यू कल्चर लैब की स्थापना की गई है। ये लैब कहाँ स्थापित किया गया है? पुणे, हैदराबाद, देहरादून या दिल्ली? तो इसका आंसर होगा डी, यानी दिल्ली में स्थापित किया गया है। देखिए, वन और वन्यजीव विभाग दिल्ली जो है ना, उसने जो भी इस तरह का दुर्लभ देसी संकटग्रस्त वृक्ष है उसका टिश्यू सैंपल लेकर उसको लैब में रखा जाएगा ताकि आगे जाके इस तरह के पेड़ों को डेवलप किया जा सके, जिसकी संख्या कम है उसको बढ़ाया जा सके, और ऐसे पेड़ जिनके बीज बहुत अवेलेबल नहीं है या नहीं है तो फिर उनको भी हम टिश्यू के द्वारा दोबारा से हम, आ, दोबारा से उसको पैदा कर सके, इसके लिए किया गया है।
और टिश्यू कल्चर एक्चुअली होता क्या है, तो ये एक आर्टिफिशियल या सिंथेटिक मेथड कह सकते हैं जिसके अंदर प्लांट के टिश्यू को, प्लांट के सेल को, उनके अलग-अलग पार्ट को वहाँ सुरक्षित रखा जाएगा, जिससे आगे जाके उसको डेवलप किया जा सकता है। हाल ही में एक कृत्रिम उपग्रह जिसका नाम है मीथेन सेट, उसको कैलिफोर्निया के स्पेस एक्स फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च किया गया। ये मीथेन सेट जो है वो किसके लिए लॉन्च किया गया है? वैश्विक स्तर पे बढ़ती ग्लोबल वार्मिंग को ट्रैक करने के लिए, वैश्विक स्तर पे मीथेन के उत्सर्जन को ट्रैक करने के लिए, ओजोन परत के अध्ययन के लिए, या ग्लोबल वार्मिंग, मीथेन और ओजोन परत का संयुक्त रूप से अध्ययन करने के लिए। आंसर क्या होगा इसका? तो इसका आंसर होगा बी। ये जो भेजा गया है ना, आंसर इज बी। ये जो भेजा जा गया है मीथेन सेट, पहले तो ये ध्यान रखिएगा इसको बनाया कौन है, इसको पर्यावरण रक्षा कोष के द्वारा बनाया गया है। पर्यावरण रक्षा कोष के द्वारा इसको बनाया गया, एक तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दूसरा, ये मीथेन के उत्सर्जन, उत्सर्जन को ट्रैक करेगा और इस तरह के मीथेन को ट्रैक करने वाला ये पहला सैटेलाइट बना है। अभी तक ऐसा कोई स्पेशली मीथेन को, आ, मीथेन को ही ट्रैक करने के लिए नहीं भेजा गया था। और इसके, इसमें इसको पर्यावरण रक्षा कोष के द्वारा तो बनाया गया है, लेकिन इसमें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, न्यूजीलैंड के स्पेस एजेंसी आदि ने कोऑपरेट किया है। ये पता है एक दिन में पृथ्वी का 15 चक्कर लगा लेगा, एक दिन में 15 चक्कर लगा लेगा, साथ में तेल गैस इन सब की भी निगरानी करेगा जहां जहां मीथेन के सोर्स हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने अरुण और वरुण, अरुण यूरेनस, वरुण नेपच्यून, याद रखना है, मतलब कंफ्यूज हो जाता है ना अरुण वरुण में, तो मैं आज भी कंफ्यूज हो जाता हूँ, यूरेनस और नेपच्यून। तो अरुण और वरुण जिसको यूरेनस और नेपच्यून कहते हैं, उसकी दोनों को मिलाकर कितने चंद्रमा की खोज की गई है? 1, 2, 3 या 11? तो आंसर इज सी, 3 चंद्रमा की खोज की गई है, जिसमें इन 3 चंद्रमा में जो एक है वो अरुण का है, यानी एक यूरेनस का है और 2 नेपच्यून का है, यानी एक जो है वो अरुण का है और 2 वरुण का है। और अरुण का जो चंद्रमा है उसका नाम रखा गया है A two zero two three U I, ये अरुण के चंद्रमा का नाम है। उसी तरह से वरुण का 2 चंद्रमा है, उसमें एक चंद्रमा का नाम A two thousand two N five, ये एक हो गया। दूसरा A two thousand twenty one N और वन, वन, ठीक है।
एन वन। तो ये नाम रखा गया है किसका? ये है नेपच्यून के। तो अरुण और वरुण, तो वरुण का दो मिला, अरुण का एक मिला। और जो भी इस तरह का नेचुरल मून मिलता है जिसको उपग्रह कहते हैं, ये भी सूरज की परिक्रमा करता रहता है। अब यहाँ पे एक फैक्ट हम लोग याद कर लेते हैं। आप में से मुझे लगा है कुछ लोग जरूर कंफ्यूज होंगे सबसे अधिक सैटेलाइट किसका है, क्योंकि मैंने क्लास के दौरान भी जब पूछा तो कुछ गलत जवाब आए। अगर आप में से भी कोई ऐसा है तो उसको ठीक कर लीजिए। देखिए, आपने सुना होगा जुपिटर, जो जुपिटर है ना, जो स्कूटी है जुपिटर, जुपिटर को के पास सबसे बड़ा सैटेलाइट है, ठीक है, और सबसे ज्यादा सैटेलाइट है, मतलब 92 सैटेलाइट है उसके पास। बट ऐसा नहीं है, जुपिटर को पीछे किया जा चुका है बहुत पहले ही, और किसने किया है? सैटर्न ने। यानी शनि के पास टोटल 145 नेचुरल सैटेलाइट हो गया है। तो शनि, जिसको सैटर्न भी कहते हैं, हमारे सोलर सिस्टम का वो प्लेनेट है जिसके पास सबसे अधिक सैटेलाइट है 145, दूसरे नंबर पे जुपिटर है। तो ये कंफ्यूजन क्लियर हो गया। निम्नलिखित में से किस देश के वैज्ञानिक के द्वारा रीसस बंदर के क्लोन बनाने का दावा किया गया है? रीसस बंदर के क्लोन को बनाने का दावा किया गया है। भारत, जापान, चीन, अमेरिका। देखो आंसर तो इसका सी है। और ये जो रीसस बंदर है इस का दावा किया जा रहा है, ये दो साल पहले ही बन चुका है, दो साल से ये जिंदा है, इसको सीक्रेट तरीके से रखा गया था और इसका नाम है रेट्रो। जो बंदर बनाया गया है इसका नाम है रेट्रो, ठीक है, रेट्रो रखा गया है। नेचर कम्युनिकेशन नामक मैगजीन में ये निकला था। जैसे डॉली भेड़ को बनाया गया था ना, उसी तर्ज पे इसको बनाया गया है। और साइंटिस्ट के द्वारा सोमेटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर तकनीक का यूज किया गया है। आपको पता है एम्ब्रॉय तकनीक का यूज नहीं कर सकते, भ्रूण को मना कर दिया गया है, ऑफिशियली बैन है। तो इसको सोमेटिक सेल तकनीक से जैसे डॉली को बनाया गया था वैसे ही इसको बनाया गया है। और अभी तक कुल मिला के अलग-अलग तरह के 20 से अधिक जानवरों के क्लोन बनाए जा चुके हैं, ठीक है। आगे, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के द्वारा आधिकारिक तौर पे शिव शक्ति पॉइंट को मंजूरी दी गई। ये मंजूरी किस तिथि को दी गई है? डेट याद कर लीजिएगा, 19 मार्च, 26 अगस्त, 29 अप्रैल, उन्नीस, 29 जून। तो आंसर इज ए, 19 मार्च 2024। एक्चुअली जब हमारा विक्रम लैंडर चंद्रमा 3 से जब हमारा विक्रम उतरा था, तो विक्रम लैंडर जहां पे लैंड किया ना, सॉफ्ट लैंडिंग किया था, तो जिस जगह पे सॉफ्ट लैंड किया उसी को हम उसी समय मोदी जी के द्वारा उसको शिव शक्ति स्थल बताया गया उस जगह को। अब उन्होंने बोला, अब अप्रोच किया गया होगा किसके पास? आई ई यू के पास, अब इसको कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ। अब इनके पास अप्रोच किया गया तो इन्होंने कहा ठीक है, तथास्तु, कोई बात नहीं है। और 19 मार्च 2024 को इन्होंने उसका नाम शिव शक्ति पॉइंट रख दिया है। ये इंपॉर्टेंट है। आ, बस इतना काफी है। इसके साथ ही एक और है फैक्ट, वो ये है कि 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस भी घोषित किया गया है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस घोषित किया गया है। बांग्लादेश के बाद हाल ही में कौन सा देश कालाजार से मुक्त होने वाला दूसरा देश बना है? कालाजार से मुक्त होने वाला दूसरा देश बना है पाकिस्तान, ओमान, इंडोनेशिया और भारत। पाकिस्तान, ओमान, इंडोनेशिया और भारत। आंसर क्या होगा इसका? पाकिस्तान, ओमान, इंडोनेशिया और Bharat. Answer is D, India. ठीक है, बहुत लंबी स्ट्रगल के बाद कालाजार से फाइनली यह मुक्त हो गया है। 2023 में मात्र 583 मामला आया है। अब कहोगे पाँच सौ तिरासी मामला आ गया, 583 मामला आया तब भी इसको रोग मुक्त कहेंगे? कहेंगे, क्योंकि इंटरनेशनल जो पैमाना है ना, उस आधार पे भारत अब पूरी तरह से कालाजार को कंट्रोल कर लिया है। और बांग्लादेश के बाद ऐसा करने वाला ये दूसरा देश बना है। दरअसल है यहाँ पे क्या, मतलब <coughs> एक मिनट, जो इंटरनेशनल पैमाना है ना, उनका कहना है टेन के दस हजार पे यदि एक मरीज या एक दस हजार पे लेस देन एक मरीज अगर है तो वैसी स्थिति में हम कहेंगे कि वो मुक्त हो चुका है। और भारत में तो 140 करोड़ की आबादी है, उसमें 583 का मामला आया है, तो ये बहुत ज़्यादा लेस देन है, तो इसीलिए भारत अब मुक्त हो चुका है। तो और इसके साथ ही उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट था वहाँ पे लगभग 99% तक कंट्रोल है, तो इस हिसाब से भारत जो है अब कालाजार मुक्त हो गया है। ये हो गया। अब कुछ बिहार से रिलेटेड क्वेश्चंस को भी कर लेते हैं। लाइक निम्नलिखित में से किस फसल की नई किस्म को सबौर कुंवर कहा गया है? सबौर कुंवर, सबौर कुंवर किसके लिए का यूज किया गया है, किसकी प्रजाति है जो नया बीज तैयार किया गया है? धान, गेहूं, मक्का, चना। आंसर इज ए, धान के लिए। किसने तैयार किया है? सबौर कहाँ है पहले ये बताओ। सबौर भागलपुर में है ना, सबौर भागलपुर में है। और सबौर कुंवर को वहीं पे खोजा गया, बनाया गया। बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड के अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग सॉइल, अलग-अलग क्लाइमेट में उसका यूज किया गया। तो देखा गया कि ये पानी भी कम ले रहा है, 25% खाद भी ले रहा है, और इसके साथ कमाल की बात यह है कि 110 से 115 दिनों में स्टार्ट भी हो जा रहा है, मतलब सॉरी तैयार भी हो जा रहा है। तो तैयार भी जल्दी हो जा रहा है, पानी भी तो, खाद भी कम ले रहा है, पानी भी कम ले रहा है, और लंबे समय तक पानी में टिक भी जा रहा है। उसके अलावा प्रोडक्शन भी बहुत अधिक है। नॉर्मल जो धान होता है वो 55 टू 60 क्विंटल प्रति हेक्टेयर निकलता है, ये 87 क्विंटल पर हेक्टेयर निकल रहा है, तो इस मामले में भी कमाल का है। तो इस तरीके से जो ये सबौर धान है ये काफ़ी अच्छा है, जिसको नए, जिसकी नई वैरायटी विकसित की गई है। इसके बाद निम्नलिखित में से किसे नालंदा यूनिवर्सिटी का कुलाधिपति बनाया गया है? सिंपल सी बात है, इसको याद ही होगा, निर्मला सीतारमन, अरविंद पनगढ़िया, राजेंद्र अर्लेकर, अमित शाह, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। बी राज अरविंद पनगढ़िया को नालंदा यूनिवर्सिटी का कुलाधिपति नियुक्त किया गया है। और ये तो बहुत पहुंचे हुए हैं। आपको पता है कि अरविंद पनगढ़िया ही पहले सबसे पहले नीति आयोग के उपाध्यक्ष भी बने थे और ये एक अंतर्राष्ट्रीय महत्व का संस्था है और उसके अंदर इनको क्या बनाया गया, कुलाधिपति बनाया गया। इतना काफी। चलिए आगे। बिहार लघु उद्यमी योजना के अंतर्गत बिहार सरकार के द्वारा चौरानवे, नाइन्टी फोर, थोड़ा बहुत नहीं, नाइन्टी फोर, चौरानवे लाख लोगों को पैसे देने की बात चल रही है। ठीक है, कितना दिया जाएगा? चौरानवे लाख लोगों के निर्धन परिवार को स्वराज करने, स्वराज नहीं, स्वरोजगार के लिए कितनी वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी? दो, छह, पांच, दस या पंद्रह। इनको हर एक को दो दो लाख रुपए तक दिया जाएगा। ठीक है, ऐसे जो बिहार लघु उद्यमी योजना है इसके अकॉर्डिंग जिनकी मासिक आय मंथली इनकम सिक्स के यानी छह हजार से कम है उनको इसका फायदा मिलेगा। लगभग 94 लाख ऐसे गरीब परिवार है जिनको रोजगार के लिए ये दिया जा सकता है। इसमें एक कंडीशन है कि एज जो है वो 18 से 50 के बीच में होना चाहिए, तो उनको ये चीज़ मिल जाएगा। जैसे किसी को सलून खोलना है, किसी को हैंडलूम के लिए, किसी को होटल छोटा खोलना है, तो उसके लिए 2 लाख तक इनको लोन मिल जाएगा। बिहार के किस जिले में 2 दिवसीय international film festival season 3 का आयोजन हुआ? आंसर इज सारण ए। अच्छा, मैंने सीधे आंसर बता दिया, चलो ठीक है। Answer is A Saran. International film festival season 3 वहीं समाप्त हुआ और कब हुआ तो इसको छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे क्या था कि इसमें कुछ खास है नहीं, सारण के छपरा में हुआ था। इसमें 21 देशों की फिल्मों को दिखाया गया, Italy, Bharat, Spain, America, Australia, फलाना ढिमाका, कई सारे फिल्म थे। दरअसल ये ध्यान रखना है कि Saran international film festival Bihar का पहला और एकमात्र इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है। तो एक इंपॉर्टेंट ये है कि ये एकमात्र इंटरनेशनल फिल्म फिल्म फेस्टिवल है, तो इस बात को लेकर ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसको देना है, बस हो गया। अगर पूछा जाएगा तो यही पूछा जाएगा, अदरवाइज नहीं। बिहार के कितने पंचायत में फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाए जाने की योजना है? कितनी पंचायत में? 5021, 8387, 9112, 2021।
बताइए। आंसर इज बी और बी किस सेंस में है कि इससे ज्यादा पंचायत ही हमारे यहाँ नहीं है, यानी बिहार के सारे पंचायत जो 8387 हैं, इन सब जगह पे प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य उद्योग उन्नयन योजना के अंतर्गत फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लगाया जाएगा। काम स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, सब डिपार्टमेंट को ऑर्डर दे दिया गया है। ये, ये लगाने के दौरान कर्ज भी मिलेगा और सब्सिडी भी मिलेगी। कोशिश ये है कि अधिक से अधिक लोगों इसके साथ जुड़ें। और इसमें अगर मान लो किसी के पास पहले से ही कोई यूनिट है तो उनको 10 लाख रुपए per unit 35% credit link capital subsidy के साथ, यानी 10 लाख तो मिलेगा, 35% सब्सिडी के साथ उनको मिलेगा और इसके कारण वो अपने जो इंडस्ट्री है उसको अपग्रेड कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें, चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं फिर।